हेलो my dear friends, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग ALP एग्जाम 2018 के थर्ड शिफ्ट में गणित से पूछे गए सभी प्रश्न को एकदम बेसिक के साथ साथ पाँच से दस सेकेंड में सॉल्व करने का सबसे बेहतरीन तरीका को जानेंगे। आज का ये क्लास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का तीसरा प्रैक्टिस क्लास है। अगर आपने इससे पहले के क्लास को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस लिंक पे क्लिक करके उस क्लास को भी देख लीजिए। तो चलिए हम लोग आज के क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किसी संख्या के 28 परसेंट का मान 35 है तो संख्या क्या है? देखिए संख्या मान लेते हैं x है, x का 28 परसेंट कितना दिया गया है? तो x का 28 परसेंट आपको दिया गया है संख्या 35 के बराबर। परसेंटेज हटाएंगे नीचे आ जाएगा 107 से काटेंगे 28 कट जाएगा चार बार में और 35 कट जाएगा पाँच बार में। चार से काटेंगे 100 कट जाएगा 25 बार में। तो x का वैल्यू कितना निकल के आ जाएगा? तो x का वैल्यू निकल के आ जाएगा 25 को 5 से जब मल्टीप्लाई करेंगे संख्या आ जाएगा 125। तो x का वैल्यू आ जाएगा 125। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, संख्या तीन हजार दो सौ उनचास का वर्गमूल कितना होगा? देखिए आपको संख्या दिया गया है तीन हजार दो सौ उनचास और इसका पूछा गया है वर्गमूल कितना होगा। ऑप्शन ए में आपको वैल्यू दिया गया है तिरसठ। मान लेते हैं आपको तिरसठ का स्क्वायर नहीं पता, साठ का स्क्वायर तो आसानी से निकाल सकते हैं। साठ का स्क्वायर कितना आ जाएगा? संख्या आ जाएगा छत्तीस सौ और हमें चाहिए कितना? हमें वैल्यू चाहिए तीन हजार दो सौ उनचास। अगर साठ का स्क्वायर छत्तीस सौ है तो तिरसठ का वैल्यू इससे भी ज़्यादा आएगा, जो इसलिए ये ऑप्शन हो जाएगा रॉन्ग। अगर तिरसठ नहीं होगा तो सड़सठ भी इसका वर्गमूल नहीं होगा, क्योंकि तिरसठ से संख्या बड़ी है सड़सठ। अब देखिए ऑप्शन बी में आपको संख्या दिया गया है फिफ्टी नाइन। फिफ्टी नाइन में लास्ट का यूनिट डिजिट क्या है? तो फिफ्टी नाइन में लास्ट का यूनिट डिजिट है नाइन। नाइन का अगर स्क्वायर करते हैं तो कितना आएगा? यूनिट डिजिट आएगा वन। और हमें चाहिए कितना? हमें यूनिट डिजिट चाहिए नाइन। तो ये भी ऑप्शन हमारा नहीं हो सकता इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अब एक ही ऑप्शन बच गया ऑप्शन सी, जिसमें संख्या दिया गया है फिफ्टी सेवन। तो बत्तीस सौ उनचास का वर्गमूल हो जाएगा संतावन। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर तीन है, मिश्रण में रेत के साथ बजरी का अनुपात सत्रह रेशियो आठ है, जबकि बजरी और सीमेंट का अनुपात छः रेशियो सत्रह है। तो मिश्रण में रेत के साथ सीमेंट का क्या अनुपात है? देखिए आर से दर्शा रहे हैं रेत को, बी से दर्शा रहे हैं बजरी को और सी से दर्शा रहे हैं सीमेंट को।
रेत के साथ बजरी का रेशियो दिया गया है सत्रह रेशियो आठ, यानी रेत का रेशियो दिया गया है सत्रह और बजरी का रेशियो दिया गया आठ। आगे आपको रेशियो दिया गया है बजरी और सीमेंट का अनुपात छः रेशियो सत्रह है। बजरी का रेशियो दिया गया है सिक्स और सीमेंट का रेशियो दिया गया है सत्रह। इसी को आपको सॉल्व करना है। सत्रह गुना सिक्स करेंगे कितना आ जाएगा, सत्रह गुना सिक्स करेंगे संख्या आ जाएगा एक सौ दो। इसके बाद एट को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, संख्या आ जाएगा अड़तालीस। इसके बाद एट को सत्रह से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, तो आपसे पूछा क्या गया है, तो आपसे पूछा गया है रेत के साथ सीमेंट का क्या अनुपात है। रेत के साथ आपसे पूछा गया है सीमेंट का रेशियो, तो रेत का रेशियो कितना है एक सौ दो है और सीमेंट का रेशियो है एक सौ छत्तीस। दो से काटेंगे कितना बार में कट जाएगा, इक्यावन बार में एक सौ दो कट जाएगा, एक सौ छत्तीस कट जाएगा अड़सठ बार में। सत्रह से काटेंगे इक्यावन कट जाएगा तीन बार में और अड़सठ कट जाएगा चार बार में। तो इन दोनों का रेशियो आ जाएगा three ratio four. Option D हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर चार है, डब्लू एक्स वाई और जेड आरोही क्रम में व्यवस्थित चार संख्याएं हैं। इनमें न्यूनतम तीन संख्याओं का औसत अठारह है जबकि तीन अधिकतम संख्याओं का औसत बाईस है, तो परिसर क्या होगा। आपसे पूछा गया है रेंज क्या होगा, रेंज आपसे पूछा गया है, ठीक है। देखिए अधिकतम तीन संख्या हो जाएगा एक्स वाई जेड, इसका औसत कितना दिया गया है, तो इसका औसत आपको दिया गया है बाईस। इन संख्या का योगफल कितना आ जाएगा, तो इन संख्या का योगफल हो जाएगा बाईस गुने तीन, योगफल निकल के आ जाएगा छियासठ। न्यूनतम तीन संख्या हो जाएगा डब्ल्यू एक्स वाई, इन संख्या का औसत दिया गया है अठारह, योगफल कितना हो जाएगा, तो इन संख्या का योगफल हो जाएगा अठारह गुने तीन, योगफल निकल के आ जाएगा चौवन। आपसे पूछा गया है तो रेंज क्या होगा, रेंज निकालने के लिए सिंपल आपको घटाना है। तो यहाँ पे देखिए x से x cut जाएगा, y से y cut जाएगा, z माइनस डब्ल्यू आ जाएगा। Z माइनस डब्ल्यू कितना आ जाएगा, छियासठ में से चौवन माइनस करेंगे संख्या आ जाएगा बारह, तो रेंज निकल के आ जाएगा बारह। ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर पाँच है, यदि एक सौ तेईस मल्टीप्लाई तीन सौ छप्पन बराबर four three seven double eight हो तो one point two three multiply zero point three five six का मान क्या होगा। देखिए आपसे पूछा गया है one point two three multiply में zero point three five six का वैल्यू क्या होगा, इसका वैल्यू आपसे पूछा गया है। तो देखिए पॉइंट को हटाएंगे नीचे आ जाएगा एक सौ, इसका पॉइंट हटाएंगे नीचे आ जाएगा एक हज़ार।
अब देखिए ऊपर में संख्या आ गया एक सौ तेईस मल्टीप्लाई में तीन सौ छप्पन, इसका आपको वैल्यू दिया गया है four three seven double eight. इसका वैल्यू कितना दिया गया है, four three seven double eight दिया गया है ऊपर वाली संख्या का वैल्यू। नीचे कितना आ जाएगा, नीचे आ जाएगा एक पे पाँच जीरो तीन चार पाँच। इसको सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा, पाँच अंक के बाद लग जाएगा पॉइंट, यानी zero point four three seven double eight हो जाएगा इस प्रश्न का सही आंसर। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, दीपाली ने कप का एक सेट तीन सौ पचहत्तर रुपये में खरीदा, लेकिन बाद में इसे पुराना स्टॉक समाप्त करने के लिए तीन सौ पैंतालीस रुपया में बेचना पड़ा, तो उसे कितना प्रतिशत का नुकसान हुआ। देखिए कप का क्रय मूल्य कितना दिया गया है, तो कप का क्रय मूल्य दिया गया है तीन सौ पचहत्तर रुपया। तीन सौ पचहत्तर रुपया में खरीदा जाता है और उसी कप को कितने में बेचा जाता है, तो बेचा जाता है तीन सौ पैंतालीस रुपया में। तो आपसे पूछा गया हानि प्रतिशत कितना है। लॉस प्रतिशत बराबर होता है लॉस अपॉन में क्रय मूल्य, लॉस अपॉन में क्रय मूल्य मल्टीप्लाई में एक सौ। लॉस कितने रुपया का हो रहा है, तो लॉस हो रहा है तीस रुपया का। क्रय मूल्य दिया गया आपको तीन सौ पचहत्तर रुपया, मल्टीप्लाई में हो जाएगा एक सौ। पच्चीस से काटेंगे तीन सौ पचहत्तर कट जाएगा पंद्रह बार में, एक सौ कट जाएगा चार बार में, पंद्रह से काटेंगे तीस कट जाएगा दो बार में, दो मल्टीप्लाई फोर करेंगे आठ परसेंट का लॉस होगा। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, लुप्त अंक ज्ञात कीजिए यदि इनके गुणांक ग्यारह और तेरह हो। आपसे पूछा गया है प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगा। संख्या का दो फैक्टर आपको दिया गया है ग्यारह और तेरह, तो संख्या क्या हो जाएगा, संख्या हो जाएगा इन दोनों का मल्टीपल। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, संख्या आ जाएगा एक सौ तैंतालीस। बीच वाली डिजिट आपसे पूछा गया है तो बीच वाली डिजिट हो जाएगा फोर। ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है फोर अपॉन में फाइव, टू अपॉन में थ्री और फाइव अपॉन में सेवन का एलसीएम ज्ञात कीजिए। देखिए आपको संख्या दिया गया है फोर अपॉन में फाइव, टू अपॉन में थ्री, इसके बाद फाइव अपॉन में सेवन। आपसे पूछा गया है तो एलसीएम क्या होगा, तो एलसीएम पूछा गया है तो ऊपर वाले का निकालेंगे एलसीएम और हर का निकालेंगे एचसीएफ। हर का क्या निकालेंगे, तो हर का निकालेंगे एचसीएफ। अब देखिए चार, दो और पाँच, इन संख्या का एलसीएम निकालेंगे कितना आ जाएगा, तो एलसीएम आ जाएगा बीस। पाँच, तीन और सात, इसका एचसीएफ निकालेंगे, एचसीएफ आ जाएगा वन, तो बीस आ जाएगा इसका राइट आंसर। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट आंसर।
अगला क्वेश्चन है, एक तांबे की तार को मोड़कर एक वर्ग बनाया जाता है जिसका क्षेत्रफल 121 वर्ग सेंटीमीटर है। यदि इसी तार को मोड़कर वृत्त बनाया जाता है तो वृत्त का क्षेत्रफल कितना होगा? देखिए तांबे का एक तार है, इस तार को मोड़ करके एक वर्ग बनाया जाता है। इस वर्ग का क्षेत्रफल आपको कितना दिया गया है? तो इस वर्ग का क्षेत्रफल आपको दिया गया 121 वर्ग सेंटीमीटर। वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है भुजा स्क्वायर। क्षेत्रफल दिया गया 121, स्क्वायर हटाएंगे इस साइड आ जाएगा रूट, 121 का वर्गमूल होता है 11। वर्ग का एक भुजा कितना आ गया? तो वर्ग का एक भुजा आ गया 11 सेंटीमीटर। अब इस तार का टोटल लंबाई कितना आ जाएगा? तो तार का टोटल लंबाई हो जाएगा वर्ग के परिमाप के बराबर। वर्ग का परिमाप होता है चार गुना भुजा, भुजा आपको दिया गया ग्यारह, तो चार गुने ग्यारह करेंगे तार की टोटल लंबाई आ जाएगा चौवालीस सेंटीमीटर। अब देखिए इसी तार को मोड़ करके एक वृत्त बनाया जाता है, तो आपसे पूछा गया इस वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा। सबसे पहले इस वृत्त में टोटल तार की लंबाई कितना हो जाएगा? तो इस वृत्त में टोटल तार की लंबाई हो जाएगा वृत्त के परिधि के बराबर, और वृत्त का परिधि होता है टू पाई आर, जो किसके बराबर हो जाएगा? जो बराबर हो जाएगा तार के टोटल लंबाई के बराबर। इसको आगे सॉल्व करेंगे कितना हो जाएगा, दो गुने पाई का मान होता है बाईस अपॉन में सेवन, रेडियस आपको पता करना है, टोटल लंबाई दिया गया है चौवालीस, तो बाईस को दो से मल्टीप्लाई करेंगे चौवालीस से चौवालीस कट जाएगा, तो रेडियस कितना निकल के आ जाएगा, तो रेडियस निकल के आ जाएगा वृत्त का सेवन, सेवन सेंटीमीटर वृत्त का त्रिज्या आ गया। वृत्त का क्षेत्रफल बराबर होता है पाई आर स्क्वायर, पाई का वैल्यू हो जाएगा बाईस अपॉन में सेवन, रेडियस निकल के आया है सेवन, तो सात का करेंगे स्क्वायर, इसको सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे संख्या आ जाएगा एक सौ चौवन, तो ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है संख्या four two eight six nine three seven four five में नाइन और फाइव के स्थानीय मान का अंतर कितना होगा। देखिए आपको संख्या दिया गया है four two eight six nine three seven four five, इन संख्या में आपसे पूछा गया है नाइन और फाइव के स्थानीय मान का अंतर। इस नाइन का स्थानीय मान निकालेंगे कितना आ जाएगा, इस नाइन का स्थानीय मान हो जाएगा नाइन के बाद चार जीरो यानी नब्बे हजार इसका वैल्यू आएगा। चार जीरो इसलिए होगा क्योंकि इसके बाद चार डिजिट है। अब इस फाइव का स्थानीय मान निकालेंगे कितना आ जाएगा, तो इस फाइव का स्थानीय मान हो जाएगा फाइव। इन्हीं दोनों संख्या का आपसे पूछा गया अंतर, इन दोनों संख्या का अंतर निकालेंगे कितना आ जाएगा, तो नवासी हजार नवासी हजार नौ सौ पंचानवे आ जाएगा राइट आंसर। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, पुराने स्टॉक को समाप्त करने के लिए एक व्यक्ति ने चौंतीस सौ बीस रुपए में एक चाय का सेट बेचा जो लागत कीमत से तैंतालीस परसेंट कम था। इस पर दस परसेंट का लाभ प्राप्ति हेतु विक्रेता को सेट कितना अधिक रुपया में बेचना चाहिए था। देखिए क्वेश्चन में कहा गया है चाय का एक सेट तैंतालीस परसेंट कम में बेचा गया, इसका मतलब कितना परसेंट में बेचा गया है, संतावन परसेंट में चाय का एक सेट बेचा गया है। और अमाउंट में कितना रुपया में बेचा गया है, तो अमाउंट में बेचा गया है तीन हजार चार सौ बीस रुपया में। आपसे पूछा गया है अगर इस पर दस परसेंट का लाभ चाहिए तो कितना अधिक रुपया में बेचना चाहिए था। दस परसेंट का लाभ यानी सबसे पहले एक सौ दस परसेंट का वैल्यू निकालेंगे, एक सौ दस परसेंट का वैल्यू निकालेंगे कितना आएगा। अब देखिए इसका वैल्यू हमें निकालना है तो इसके सामने कौन सी संख्या है, तो इसके सामने संख्या है एक सौ दस, तो एक सौ दस आ जाएगा ऊपर, नीचे आ जाएगा फिफ्टी सेवन और मल्टीप्लाई में आ जाएगा तीन हजार चार सौ बीस। संतावन से काटेंगे चौंतीस बीस कट जाएगा साठ बार में, इसको मल्टीप्लाई करेंगे संख्या आ जाएगा छियासठ सौ। अब देखिए चौंतीस सौ बीस से कितना अधिक है छियासठ सौ, तो चौंतीस सौ बीस से अधिक है तीन हजार एक सौ अस्सी, तो तीन हजार एक सौ अस्सी हो जाएगा इस प्रश्न का सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित पाई चार्ट में कुछ फसलों के वार्षिक उत्पादन टन में दिए गए हैं। यदि कुल उत्पादन नौ हजार टन था तो चावल के उत्पादन की मात्रा टनों में बताएं। देखिए इस सर्कल में चावल का भाग कितना दिया गया है, तो इस सर्कल में चावल का भाग दिया गया है चालीस और टोटल भाग कितना है, टोटल भाग है तीन सौ साठ। जब आप इन संख्या को आपस में जोड़ेंगे तो टोटल संख्या आ जाएगा तीन सौ साठ और कुल उत्पादन आपको कितना दिया गया है, तो टोटल उत्पादन दिया गया है नौ हजार। तो सिंपल इसको नौ हजार से मल्टीप्लाई करेंगे, जीरो से जीरो कट जाएगा, चार से कट जाएगा छत्तीस नाइन बार में, नाइन से नाइन कट जाएगा। इसको सॉल्व करेंगे संख्या आ जाएगा एक हजार। चावल का कुल मात्रा हो जाएगा एक हजार टन। ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर।
अगला क्वेश्चन है बोर्ड मास का। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। तो इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में। तब तक के लिए चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह आगे का क्लास कंटिन्यू मिलता रहे।